Very good morning dear, कैसे हैं आप सब? और ये सच में गुड मॉर्निंग है, अभी सुबह के पाँच बज रहे हैं और ये दो पेंट मैंने कल रात में इनसे मंगवाया था। एक, एक्रिलिक पेंट है ग्रीन और येलो और ये वाला ब्रश। तो अभी सब कोई सोया था तो मेरा ध्यान चूँकि जब तक मैं इसको पूरी तरह से कंप्लीट नहीं कर लूँगी मेरा ध्यान यहीं पर लगा था। और चूँकि रात भर मैंने इसको बाहर छोड़ दिया था, लेकिन अभी तो पूरी तरह से अंधेरा है। और आप लोगों ने सुना भी होगा चिड़िया के चहचहाने की आवाज़ पूरी तरह से अभी सभी चिड़िया भी नहीं जगी है, बिल्कुल सुनसान है। और मैं यहाँ पर मैं अपने कामों में लग गई हूँ क्योंकि मुझे ये जल्दी पूरा करना था। इसमें क्या है कि आप पूरा पेंट एक दिन में आपको कंप्लीट करना है, उसके बाद बहत्तर घंटा आपको छोड़ना है, लेकिन संभव ही नहीं है कि एक दिन में पूरा किया जाए क्योंकि रात में उठ के बाबू रो रहा था, उसको खांसी ऐसा फील हो रहा था। तो देखती हूँ उसकी तबीयत अब क्या है, कैसा है। तो सब चीज़ों पर ध्यान देना पड़ता है, जिस तरह कि आप लोग लगातार देख रहे हैं। हाउस हेल्पर भी चली गई है। वैसे भी मुझे अपना सारा काम खुद से करना पसंद था, तो यहाँ पर मैं लगातार अपने इस काम को पूरा करने पर लगी हूँ। इसमें और भी मेहनत की आवश्यकता थी और बाबू की खांसी का आवाज़ आप सुन भी रहे होंगे। तो चूँकि ये वॉइस ओवर आज मैं थर्सडे को कर रही हूँ तो आज इसकी ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई, जबकि मैं दिखा कर आ गई हूँ आज। तो ये तो वीडियो आपको आपके बुधवार का है। तो यहाँ पर मैंने चूँकि ये काम में बहुत मेहनत था और और भी मैं इसमें ज़्यादा डिटेल में जाती तो और भी जैसे कि वाइट सीमेंट करने के बाद सैंड पेपर से करती, लेकिन लास्ट में मैंने उतना ध्यान नहीं दिया। बस मुझे लगा कि अब इसको कंप्लीट करना है। और नीचे में अलग ऊपर में अलग देख रहे हैं, टॉप अलग देख रहे हैं। तो शाम में जब मैं पेंट कर रही थी, क्योंकि मैं कभी भी पेंट जैसे समय मिलता था यहाँ आ जाती थी, तो मेरे ऊपर वाले में पेंट लग गया, तो उसको मैंने चेंज करके ये पहन लिया था। तो अभी सुबह सुबह मैंने बाल में रात में ही तेल लगाया था, क्योंकि आज मुझे शैम्पू भी करना है, तो इसीलिए बाल में तेल लगा हुआ है। और सुबह उठकर मैं ये काम कर रही थी और ये करते करते बिल्कुल अंधेरा सा हो गया था, बारिश सा हो रहा था, तब तक ये भी उठ गए। साढ़े सात के आसपास ये उठे तो चाय बनाने के लिए इन्होंने कहा। तो अब मैं सीधा आ गई हूँ किचन, और किचन में सारा काम मैंने रात में ही कंप्लीट कर दिया था। बर्तन वगैरह जो देख रहे हैं आप, कुछ नीचे टोकरी में है और जो यूज किया हुआ रात सबका था वो मैंने इसी तरह स्लैब्स पर पूरा गैस पोंछती हूँ और स्लैब साफ़ करती हूँ तो उस पर मैं रख देती हूँ। और यहाँ पर मैं मलाई उतार रही हूँ। तो आज तो बुधवार है, गुरुवार, मंगलवार और शनिवार को कहा जाता है कि मलाई को नहीं मिलाना चाहिए, तो गुरुवार कल हो जाएगा, नहीं मिलाऊंगी। और शुक्रवार को मेरा व्रत रहता है तो उस दिन भी खट्टा नहीं मिलाऊंगी। शनिवार को फिर मिलाना ही नहीं चाहिए। देखती हूँ अब मलाई का कब समय आता है, तब तक मुझे लगता है ये पूरा भर जाएगा। तो यहाँ पर मैं दूध चढ़ा दूँगी। और ये तो उठ गए हैं, लेकिन बाबू अभी नहीं उठा है। लेकिन ये जब उठे तो आज इन्होंने मुझे काम करते ही पकड़ लिया। बोले, अरे तुम ये क्या कर रही हो? इतना मेहनत इसीलिए तुमने पेंट मंगवाया था। और मैंने ये कहा था, बाबू का काम है पेंट का। तो तुरंत ये ले आए थे। अगर मैं अपना कहती तो पता नहीं लाते भी या नहीं। तो ये बोले, अरे तुम इसीलिए पेंट मंगाई थी। इनको बहुत आश्चर्य हुआ देख के। और जैसे कि आपको पता है, आप लोगों को मैं चाय चढ़ाती हूँ, कोई भी चीज़ स्लो फ्लेम पे रहता है तो मैं बहुत सारे कामों को निपटाती हूँ। तो यहाँ मैंने आटा भी निकाल लिया है नाश्ते के लिए और जो टोकरी में फल वगैरह है मैं इसमें रख दूँगी। टोकरी में रात में ये कुछ सब्ज़ी लाए हैं तो उसको मैं इस टोकरी में रख के धो लूँगी। तो आप लोग देख रहे हैं Achivementinall, मैं हूँ आपके साथ नम्रता। चैनल पर जो भी नए हैं या पहली बार देख रहे हैं मेरे इस वीडियो को, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो लाइक करिएगा, बहुत मन लगने वाला है आपको इस चैनल पे, हर चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर मेरा चाय भी रेडी हो गया है और चाय बनाते बनाते आप देख रहे हैं अंधेरा ऐसा, इतनी मतलब बारिश शुरू हो गई, बूंदाबांदी शुरू हुई तो मैं चाय लेकर बालकनी आ गई और मैंने छतरी लगा दिया। इन्होंने कहा छतरी लगा दो, क्योंकि मैंने अभी तुरंत आपको बताया बहत्तर घंटे तक पानी से पेंट को बचाना है और जबकि मुझे लगता है बहुत दिन बचाना होगा, एक दिन में मुझे नहीं लगता है मेरा पूरा पेंट कंप्लीट हो पाएगा। आज तो बुधवार है, लेकिन कल तक का मैंने टारगेट रखा है कि मुझे एनी हाउ बृहस्पतिवार तक करना है। तब छतरी लगाया, जब मैं आई यहाँ पर तो और भी तेज़ बारिश हो गई, बारिश बढ़ने ही लगी। तब जब बूंदा बूंदी हो रही थी मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। और ये थोड़ा सा क्योंकि मैं पहली बार बनाई हूँ तो ये बेस जो है भारी हो गया है थोड़ा सा। और क्या कितना मटेरियल लगाया मैं तो स्पेशल वीडियो में बनाऊँगी बताऊँगी। तो यहाँ पर ये उन्होंने देखा कि ये सुबह से उठ के इतना मेहनत कर रही है, तो इन्होंने कहा चलो मैं बाबू का नाश्ता बना देता हूँ। बाबू भी सोकर उठ गया था, इसको हल्की सर्दी सी लग रही थी। तो जब ये इन्होंने इस काम को ले लिया कि चलो ये काम मैं कंप्लीट कर देता हूँ, तो मुझे लगा मैं तो समय बिल्कुल बर्बाद नहीं करती हूँ, आप लोगों को पता है। तो मैंने क्या किया, जल्दी जल्दी मैंने सोचा आलू बॉयल होने चढ़ा देती हूँ, क्योंकि नाश्ता भी बनाना है, खाना भी बनाना है और चावल तो खुले में बनाती हूँ। तो मैंने क्या किया, गैस पर खुले में टोपिया में चावल चढ़ा दिया और एक तरफ जो है आलू चढ़ा दिया। और जब तक वो बाबू का नाश्ता तैयार कर रहे थे मैंने कुछ बर्तन को लगा दिया है, कुछ बर्तन बचा हुआ है। उसके बाद जब जब तक दाल होता न, चावल होता और आलू निकाल कर मैंने दाल चढ़ाकर, और ये दूध फट गया है, परसों का ही था, तो मुझे लगा अभी समय है तो मैं आज फ्रिज साफ़ कर लूँ, क्योंकि बहुत दिनों से मैं फ्रिज साफ़ करने की सोच रही थी। तो आज मैंने सोचा आज इन्होंने मेरा काम थोड़ा सा हल्का किया, बाबू के लिए नाश्ता भी तैयार इन्होंने किया और बाबू को नाश्ता भी कराया। तो जब तक मेरा दाल होता, चावल होता, तब तक मैं क्या करती, तो मैं किचन के काम में आती हूँ। तो मेरा तो मन अभी भी था कि मैं जाके पहले वहाँ पेंटिंग कर लूँ, लेकिन आप समझते हैं सबका मन रखना पड़ता है, इनको भी होता है, ज़रा सा भी लेट होता है, बोलते हैं इसी के कारण लेट हुआ है। तो यहाँ पर मैंने डोर मेट, ये फ्रिज का जो मेट था, ये सब मैंने कल ही साफ़ कर लिया था। तो ये सब मेरा सूख गया है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को एडजस्ट कर लिया और बिल्कुल अच्छे से मैंने फ्रिज को साफ़ किया है पूरा डिटेल में। लेकिन फ्रिज के ऊपर जो रखा हुआ पार्ट होता है और ये जो सब्ज़ी अभी मैंने धोया था, इसमें रख दिया और जितना सामान मैंने फ्रिज से निकाला है सब मैं इसको एडजस्ट कर दूँगी। और जो ऊपर का पार्ट होता है, जिससे कि ऊपर का पानी नीचे तक नहीं आता है तो मैंने सोचा इसको पोंछ देती हूँ। लेकिन उसमें जो कॉर्नर में होल बना रहता है, अगर उसमें गंदगी फंसा रहेगा तो आपका पूरा फ्रिज महकेगा। तो फिर मैंने सोचा इसको भी साफ़ करना है और इसके बाद इतनी तेज़ बारिश हो गई शुरू कि मैं अभी आपको दिखाती हूँ। कि ये देखिए बारिश के कारण ये कैसी सड़क पे भाग रहा है, पता नहीं कौन है। और अभी मैं सामने वाला छत दिखाती हूँ, फिर आपको एहसास हो जाएगा कि इतनी तेज़ बारिश शुरू हो गई। मैं बिल्कुल ये दिमाग काम नहीं कर रहा था मैं इसको अंदर कर लूँ और चूँकि है थोड़ा सा भारी तो फिर मुझे लगा अब मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, पूरा चिंतित थी मैं कि मैं तो मैंने तो पेंट किया है। तब फिर इन्होंने कहा कि मैं तो भी भारी नहीं उठाऊँगा, ये देखिए कितनी बारिश हुई है। तब मैंने बोला, भगवान जी आपको बनाया है, आप ही मदद करो मेरी। फिर मैंने खींच के इस तरह से अंदर किया और अब यहाँ पर खाना पीना सब कुछ हो गया है, ये भी ऑफ़िस चले गए हैं, मैं भी नहा चुकी हूँ। जो भी काम था बर्तन वगैरह किचन का सब धो लिया है और यहाँ मैं फिर से इसमें लग गई हूँ और अब मैं ये रूम के अंदर ही कर रही हूँ और तीन दिन अब मैं इसको आ, या इनको कहिए अभी तो इन इनमें लगाया नहीं है, अंदर ही रखूँगी। तो यहाँ पर मैं जो भी है पेंटिंग का काम मैंने शुरू कर दिया है। ब्रश तो एक ही मंगाया था तो यहाँ पर मैंने काम शुरू कर दिया और बाबू की तबीयत धीरे धीरे बिगड़ने लगी थी। लेकिन आप देखें, आप फ्रिज साफ़ कर रही थी तो ठीक ही था, लेकिन बहुत अच्छा बच्चा है। और ये देखिए।
हो गया इसको। तबीयत इसकी काफ़ी ख़राब है। अब चलते हैं, अपना ड्रेस चेंज करते हैं। बस अभी तुरंत बैठी ही थी। बस इसका ये देखिए।
बच्चा तो बहुत ही अच्छा है, बहुत
इसका तबीयत खराब, बहुत देर से सोने बोल रही थी, लेकिन ये सोया नहीं। अब इसका भी कपड़ा चेंज करना है, अपना भी करना है। अभी तुरंत मतलब कि बारिश इतनी तेज़ हो रही थी कि मुझे वो जो तुलसी का चौरा था वो अंदर करना पड़ा तो वो मैंने अंदर किया। उसके बाद अंदर ही बैठे बैठे मैं पेंट करने लगी और पेंट करके उठी और यहाँ बैठी हूँ और पूरा इतना हो गया है कि आपको मैं बता नहीं सकती हूँ।
और यहाँ पर मैं सीधा अब किचन आ गई हूँ। बच्चा बहुत अच्छा है, बहुत बर्दाश्त करने वाला है। खांसी के कारण उसको उल्टी होने लगा, लेकिन रात में ज़्यादा तबीयत बिगड़ गई थी। तो ये मैं मैराथन दौड़ में मुझे टी शर्ट मिला था, मैं उसमें भाग मैंने लिया था। तो वही टी शर्ट मैंने डाल लिया, नीचे जो भी सलवार था उसी पर मैंने सिर्फ़ टी शर्ट डाल लिया। तो आ, सलवार तो लेगिंग्स था उसको भी चेंज किया और सलवार पर टी शर्ट डाल लिया और यहाँ आ गई। आज मुझे सेवई कुछ मीठा खाने का मन था। तो हम लोगों में खीर सावन में नहीं बनता है जब तक कि सावन सप्तमी जिसको कि आप लोग शुक्ला सप्तमी कहते हैं वो नहीं होता है तो नहीं बनता है। तो मैंने सोचा आज सेवई बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने सेवई बना लिया है और उसको उतार दिया है। थोड़ा सा ठंडा होगा और जब आई बनाने सब्ज़ी तो याद आया मसाला तो एक चुटकी नहीं है, अब क्या करना है? तो मुझे मसाला भी तैयार करना था। तो यहाँ आलू छील लिया है, टमाटर काट लिया है, आटा मिला लूँगी मैं और यहाँ पर मैंने आटा मिला लिया है और ये मेरा मसाला भी पूरे अच्छे से भुना गया है। अब मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी और बाबू का तबीयत तो काफ़ी ख़राब है, लेकिन जो निगम प्रकाश डॉक्टर हैं, उनसे मैंने, हम लोगों ने दिखाया है। अब देखते हैं कहाँ तक क्या सुधार होती है। तो यहाँ पर मेरा सब्ज़ी लगभग हो जाएगा जब, तब फिर मैं रोटी और जब सब्ज़ी मैंने डाल दिया था, इसी तरह मैं बनाती हूँ। जैसे कि परवल डाला, परवल हल्का फ्राई हो गया, फिर आलू टमाटर डाल दूँगी और इसको भी दो तीन ढक्कन लगाऊँगी और जब ये अच्छे से ब्राउन होने लगे तब फिर मैं मसाला डालूँगी। ये देखिए यहाँ पर मैंने सेवई बना लिया है, बिल्कुल गर्म है, जिसको मैं ठंडे पानी में रख दूँगी और किसी बर्तन में निकाल के, ताकि ये जो टोपिया है ये सब मैं फूलने दे दूँगी। मैं अभी ही सारा बर्तन धो लूँगी। जब तक मेरा सब्ज़ी उबलेगा मैं प्रयास करूँगी सारे बर्तन को धो लूँ। इतना करते करते तो थक ही जाती हूँ और पहले अब मैं मसाला ग्राइंड कर लेती हूँ। ये जो थोड़ा सा गरम मसाला वाला बचा था उसको मैंने डब्बे में रख दिया और एक प्लेट में पानी करके सेवई को मैंने डाल दिया है, जिससे कि गरम गरम फ्रिज में रखना ना पड़े, थोड़ा हल्का ठंडा हो जाए फिर मैं फ्रिज में रखूँगी। और यहाँ पर मैं मिक्सी पोंछ रही हूँ। ये दोनों कपड़ा मैंने लिया था उस दिन, बहुत काम का है। और यहाँ पर मैं मसाला को ग्राइंड कर लूँगी। तो एक काम ही हो गया। मैं तो सोच रही थी बिना मसाले का ही कुछ बना लूँ ऐसे, फिर मैंने, मुझे लगा नहीं, मुझे भी आज थोड़ा सा अच्छा खाने का मन कर रहा था, सब्ज़ी, रोटी और सेवई, पूड़ी वगैरह तो नहीं बनाया मैंने। तो यहाँ पर मैं सारे मसाले को डब्बे में रख लूँगी। और किचन आइए तो किचन में आपको काम, जहाँ जाइए वहीं काम, और बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ रात होते होते। और ये देखेंगे जब तक मेरा सब्जी सब्ज़ी उबला, मैंने सारे बर्तन को धो लिया, अब एक भी बर्तन नहीं बचा है। और यहाँ पर मैं जब रोटी बनाती हूँ, मैं सारे लोइयों को काट लेती हूँ, चाहे दस बारह जो भी हो, इससे बराबर लोई भी कट जाता है एक समान, और मुझे अंदाज़ा मिल जाता है कितना बनाना है रोटी। और यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल अंधेरा बाहर में हो गया है, क्योंकि बारिश की संभावना है। और यहाँ सब्ज़ी अब पूरी तरह से तैयार है। अब मैं रोटी बनाना शुरू करूँगी। ये भी ऑफिस से आ गए हैं, तो ये हम बहुत पहले आए हैं, बाबू का कपड़ा वगैरह बदले हैं, विक्स लगाए हैं। तो यहाँ पर मेरा खाना रेडी है, मैंने प्लेट में लगा दिया है सेवई, सब्ज़ी और रोटी। इनको दे आऊँगी खाना, उसके बाद रोटियाँ बनाऊँगी। तो बर्तन तो थोड़ा सा बचा हो हो ही जाएगा, बच ही जाएगा, जैसे कि सब्ज़ी की कढ़ाई होगी, हो गई या और भी चकला बेलन, ये सब काम ख़त्म नहीं होता है। नीचे भी मैं रात में किचन धोती हूँ, ऊपर तो स्लैब्स पूरी तरह से साफ़ है। तो अब मैं दोबारा उनको रोटी देकर आऊँगी। वो उस गेस्ट गेस्ट रूम में बैठ के खा रहे हैं और टीवी भी देख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर मैं रोटी बना लूँगी और सारे रोटी यहाँ पर मेरे तैयार हो गए हैं, तो मैं रोटी पॉट में रख लूँगी और अपना भी मैंने प्लेट लगा लिया है।
और मुझे क्या ये बोल रहे थे बार बार तुम भी खा लो, तुम भी खा लो, लेकिन मुझे लगता है पहले मैं स्लैब पोंछ लूँ इस तरह से। तो यहाँ पर मेरा प्लेट लग गया है, लेकिन मैं पहले स्लैब साफ़ कर लूँगी अच्छे से, बर्तन सब भीगने दे दूँगी, उसके बाद खा कर आऊँगी तो बर्तन धोऊँगी, सिर्फ बर्तन धोना ही रह जाएगा और खाना खाने के बाद बर्तन धो लूँगी। तो चलिए डियर, उम्मीद करती हूँ आपने आज के ब्लॉग को भी इंजॉय किया होगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.